आज के वीडियो में हम Advance Tax के बारे में बात करेंगे कि एक्चुअल में Advance Tax होता क्या है और इसके क्या रूल्स हैं, कब कब पे करना होता है और किसको कितना पे करना होता है। देखिए, Advance Tax नाम से ही पता चल रहा है कि एडवांस में जमा करना, तो चलिए इसके बारे में जान लेते हैं। देखिए, सबसे पहले Advance Tax के बारे में जानने से पहले हमें ये जानना होगा कि ये Advance Tax कैलकुलेट किस पे किया जाता है, ये लगता किस पे आखिर। तो देखिए, हमारी इनकम के च-, पांच हेड हैं यहाँ पे, जैसे कि आपको या तो सैलरी इनकम हो रही होगी, या फिर हाउस प्रॉपर्टी से आपको रेंट रिसीव हो रहा होगा, या फिर आप बिज़नेस कर रहे होंगे, या फिर आपको कहीं से कैपिटल गेन हुआ है जो कि आपने सेल परचेज़ के टाइम पे जैसा कि होता है इमूवेबल प्रॉपर्टी पे, या फिर अदर सोर्सेज में जैसे शेयर मार्केट में आपने पैसे इन्वेस्ट किए हुए हैं, एफ डी किया हुआ है, या कहीं से भी आपने यहाँ पर इंटरेस्ट रिसीव हुआ है। इस टाइप की बहुत सारी इनकम आपको कहीं ना कहीं से होती है। तो होता क्या है कि जो भी आपको इनकम हो रही होती है पूरे साल में, तो उसका एस्टिमेट एक टैक्स आपको यहाँ पे कैलकुलेट करना होता है, और अगर वो दस हज़ार की लिमिट से ज़्यादा होता है तो एडवांस में आपको यहाँ पे पे कराना होता है। तो चलिए देख लेते हैं what is advance tax. It is a part of income tax. ये एक Income Tax ही होता है जिसको हम एडवांस में पे कर देते हैं, इसलिए इसको Advance Tax बोलते हैं। ठीक है, इसका जो सेक्शन है 208 सेक्शन के अंदर Advance Tax के बारे में सभी चीज़ें मेंशन है, उससे रिलेटेड जो भी चीज़ें आप जानना चाहते हैं। ठीक है, अब यहाँ पे estimate tax liability more than ten thousand. देखिए, अगर Advance Tax कैलकुलेट करने पे जो भी आप एस्टिमेट टैक्स निकालेंगे, अगर वो दस हज़ार से ज़्यादा है तो ही आपको Advance Tax यहाँ पे डिपॉजिट करना होगा, जिसके रूल्स हैं कि कब कब डिपॉजिट करना है, कितना परसेंट डिपॉजिट करना है, जो कि हम आगे वीडियो में देख लेते हैं। तो देखिए, Income Tax डिपार्टमेंट को ही ये टैक्स डिपॉजिट होता है, चाहे TDS के रूप में, चाहे Advance Tax के रूप में, चाहे सेल्फ असेसमेंट के रूप में, या फिर यहाँ पे फाइनल Income Tax के रूप में। ठीक है, तो किसी भी तरह से ये Advance Tax Income Tax का ही एक पार्ट होता है। तो आगे जानने से पहले हम थोड़ा Advance Tax के बारे में और जान लेते हैं। जैसे कि मैंने बताया आपको, as per section 208 of Income Tax Act 1961, 208 इसका सेक्शन है। ठीक है, every person whose estimate tax liability for the year is more than और इक्वल टू टेन थाउजेंड, दस हज़ार हो या फिर दस हज़ार से ज़्यादा हो, तब उसका एस्टिमेट टैक्स अगर ज़्यादा है तो Advance Tax आपको डिपॉजिट करना है, वो लाइबल हो जाएगा। Those who are exclude from paying advance tax are senior citizen. Senior citizen को इसमें एक्सक्लूड किया हुआ है जिनकी, अ, एज जो है वो सिक्सटी ईयर से ज़्यादा है, नॉट हैविंग एनी इनकम, और उनकी कोई इनकम नहीं होनी चाहिए कोई भी बिजनेस या प्रोफेशन की, तो उन लोगों को यहाँ पे एग्जम्प्ट में रखा गया है सीनियर सिटीजन्स को। तो यही चीज़ इसमें जानने वाली थी, आप चाहें तो इसको दोबारा से रीड कर लें, आपको समझ आ जाएगा।
अब हम Advance Tax के पेमेंट की ड्यू डेट्स के बारे में जान लेते हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं स्क्रीन पे, यहाँ पे ड्यू डेट्स लिखी है फर्स्ट नंबर कॉलम में, सेकंड में कॉर्पोरेट एसएससी जो भी कंपनीज होती हैं उन सब के लिए लिखा हुआ है और इंडिविजुअल के लिए अलग से है। तो देखिए ड्यू डेट्स जो होती हैं वो यहाँ पे चार डेट्स आपको देखने को मिलेंगे जो कि क्वार्टरली बेसिस पे आप देख सकते हैं। जैसे कि फिफ्टीन जून तक जो भी कॉर्पोरेट एसएससी जो भी कंपनीज़ होती हैं उनको फिफ्टीन परसेंट तक यहाँ पे अपना जो Advance Tax बन रहा होता है उसको डिपॉजिट कराना होता है। जैसे मान लीजिए आपकी एस्टिमेटेड इनकम जो भी है वन लाख है, ठीक है, और उस पर टैक्स बन रहा है आपका मान लीजिए बीस हज़ार का टैक्स बन रहा है, तो बीस हज़ार का आपको पंद्रह परसेंट यहाँ पे डिपॉजिट कराना ही होगा, ठीक है। इंडिविजुअल के केस में नील है, यहाँ पे नहीं कराना होगा। सेकंड देखिए यहाँ पे फिफ्टीन सितंबर तक आपको दूसरी इंस्टॉलमेंट यहाँ पे पे करनी होगी जो कि फोर्टी फाइव परसेंट तक पे करनी है। फिफ्टीन परसेंट आप ऑलरेडी पे कर चुके हैं तो थर्टी परसेंट आप जो बाकी है वो यहाँ पर सबमिट करा देंगे फिफ्टीन सितंबर को। देखिए ये लास्ट डेट होती है, अगर आप यहाँ पे सबमिट नहीं कराएंगे तो यहाँ पे कुछ इंटरेस्ट भी लग सकता है। अब आगे देख लेते हैं। देखिए यहाँ पे फिफ्टीन दिसंबर जो कि थर्ड इंस्टॉलमेंट है, इसके बाद आप देख सकते हैं यहाँ फिफ्टीन मार्च हमारी फोर्थ इंस्टॉलमेंट है। तो ये चार ड्यू डेट्स होती हैं कॉर्पोरेट एसएससी के लिए, लेकिन इंडिविजुअल के केस में आप देख सकते हैं। देखिए कॉर्पोरेट एसएससी में पहले फिफ्टीन परसेंट, फिर फोर्टी फाइव परसेंट, फिर सेवेंटी फाइव परसेंट और फिर हंड्रेड परसेंट है। लेकिन इंडिविजुअल के केस में ऐसा नहीं है, उनके में फिफ्टीन सितंबर को फर्स्ट इंस्टॉलमेंट जाएगी जिसका थर्टी परसेंट यहाँ पे डिपॉजिट करना होगा, उसके बाद सिक्सटी परसेंट और उसके बाद हंड्रेड परसेंट, ठीक है। ऑलरेडी जो डिपॉजिट है उसे लेस करना होगा। जैसे थर्टी परसेंट आपने फर्स्ट टाइम में डिपॉजिट कराए तो सेकेंड टाइम में भी आपको थर्टी परसेंट ही डिपॉजिट करना होगा और थर्टी थर्टी मिला के सिक्सटी परसेंट आपका हो जाएगा और लास्ट इंस्टॉलमेंट में आपको फोर्टी परसेंट यहाँ पर डिपॉजिट करना होगा। तो ये है हमारा Advance Tax का पूरा चार्ट, ठीक है। चलिए अब नेक्स्ट देख लेते हैं। एक एग्जाम्पल से आप समझ लीजिए। जैसे मान लीजिए एस्टिमेटेड टैक्स लाइबिलिटी आपकी बत्तीस हज़ार पाँच सौ रुपये की है, तो फर्स्ट इंस्टॉलमेंट जब आप यहाँ कॉर्पोरेट एसएससी के लिए मैं बात कर रही हूँ, सबसे पहले आप फिफ्टीन परसेंट बत्तीस हज़ार पाँच सौ जो भी है इसका फिफ्टीन परसेंट निकालेंगे और वो डिपॉजिट करा देंगे, ठीक है। फर्स्ट इंस्टॉलमेंट हो गई आपकी। सेकेंड इंस्टॉलमेंट में आप यहाँ फोर्टी फाइव परसेंट नहीं निकालेंगे, यहाँ पे फोर्टी फाइव परसेंट में से फिफ्टीन परसेंट लेस करके थर्टी परसेंट, यहाँ थर्टी परसेंट यहाँ पे आप डिपॉजिट कराएंगे। ऐसे ही नेक्स्ट इंस्टॉलमेंट में भी आप लेस करते जाएंगे, फिर थर्टी परसेंट डिपॉजिट कराएंगे और फिर लास्ट इंस्टॉलमेंट में आप ट्वेंटी फाइव परसेंट, ठीक है। तो टोटल आपका हंड्रेड परसेंट यहाँ पे डिपॉजिट हो जाएगा। देखिए जब आपकी यहाँ पे fifteen June last date first instalment की होती है, मान लीजिए उस दिन संडे बढ़ जाता है, तो ऑटोमेटिक आपका यहाँ पे सिक्सटीन जून आपकी लास्ट डेट हो जाती है, तो आप सिक्सटीन जून तक भी यहाँ पर पे कर सकते हैं, ठीक है। सेकेंड चीज़ आप देख लीजिए, any tax paid till thirty first March, thirty first March तक अगर आपने कोई भी पेमेंट टैक्स की करी है तो वो Advance Tax ही कहलाएगी, ठीक है। उसको हम ऐसे ट्रीट करेंगे कि आपने एडवांस में टैक्स जमा कर दिया है, ठीक है। इसका चालान नंबर होता है टू एटी, जिसमें आपको ये Advance Tax जमा कराना होता है, ठीक है। और लास्ट हम देख लेते हैं under section two thirty four B, जब आप यहाँ पे लेट डिपॉजिट करते हैं यहाँ पे Advance Tax, तो आपको यहाँ इंटरेस्ट लग जाता है वन परसेंट पर मंथ। तो यहाँ पे ये कौन से सेक्शन के अंडर में आता है, वो आता है टू थर्टी फोर बी के अंदर। तो आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। ऐसे ही मैंने बहुत सी यूज़फुल वीडियो बनाई हुई है, आप उन्हें भी देख सकते हैं, जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, आप वहाँ जाके चेक कर सकते हैं।